बच्चों, आज हम करने वाले हैं चैप्टर जो है हमारा एट डेसिमल, उसका एक्सरसाइज एट पॉइंट फाइव। यहाँ पे हम सबसे पहले जो है क्वेश्चन वन है, उसमें लिखा है find the sum in each of the following. हमें जो है यहाँ पे कुछ डिजिट्स दी हैं, उनका हमें सम पता करना है। तो जब भी हम डेसिमल नंबर्स को ऐड करते हैं तो सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि जो वंस है, वंस के बिलो हमें वंस लिखना है, टेंस के बिलो हमें टेंस लिखना है, हंड्रेड्स के बिलो हमें हंड्रेड लिखना है, टेंस के बिलो टेंस लिखना है। ओके, और इस प्रकार सबसे पहले हमें डेसिमल टेबल करना है वंस टेंस हंड्रेड का, जैसे हमने यहाँ पे ऊपर लिखा है। और उसके बाद जो वंस है, वंस के नीचे वंस, टेंस के नीचे टेंस, हंड्रेड्स के नीचे हंड्रेड्स, थाउजेंड्स के नीचे थाउजेंड्स लिखना होता है। ओके, उसके बाद जो डेसिमल पॉइंट है वो वर्टिकली किया जाता है और वर्टिकली ही वो सम करने के बाद बिलो आ जाता है। इसी प्रकार जो जैसे एडिशन जैसे हम होल नंबर्स का करते थे, यहाँ पे भी एडिशन उसी प्रकार करना होता है। ओके बच्चों, तो अब हम फर्स्ट वाला सम करते हैं। जैसे हमने कहा कि जो डेसिमल नंबर्स जो वंस के नीचे वंस हमें लिखना होता है और टेंस के नीचे टेंस लिखना होता है। तो ये जो ए है, ए में हमें दिख रहा है जीरो जो है वो वंस में है, तो हमने यहाँ जीरो को वंस में लिखा। फिर उसके बाद डेसिमल पॉइंट है, तो डेसिमल पॉइंट हमने यहाँ पे किया है। उसके बाद हमें दिख रहा है टेंस में भी हमारे पास यहाँ पे जीरो है, तो हमने जीरो किया। फिर हंड्रेड्स में हमारे पास जीरो है, तो हमने यहाँ पे जीरो किया। और थाउजेंड में हमारे पास सेवन है, तो हमने सेवन किया। अभी नेक्स्ट जो डिजिट है हमारे ऐड करने के लिए वो है एट पॉइंट फाइव। उसमें हमारे पास एट जो है वो वंस में है और जो फाइव है वो टेंस में है, तो हमने फाइव को जो है टेंस में लिखा है। ओके, फाइव को हमने टेंस में लिखा। इसी प्रकार हमारे पास जो है नेक्स्ट डिजिट है, जो थर्ड डिजिट है वो है thirty point zero eight. Okay, तो थर्टी पॉइंट जीरो एट जो हमारे पास डिजिट है उसको थर्टी पॉइंट जीरो एट हमारे पास डिजिट है, नेक्स्ट डिजिट है हमारे पास थर्टी पॉइंट जीरो एट। उसमें जो थ्री है वो हमारे पास टेंस में है, जीरो जो है वो वंस में है, तो हमने इन दोनों को टेंस और वंस में लिखा। उसके बाद पॉइंट जीरो एट है तो डेसिमल पॉइंट किया हमने, और टेंस में हमारे पास जीरो है और हंड्रेड्स में हमारे पास एट है। तो इस प्रकार उस आ, बाद में हम जैसे हमेशा से होल नंबर्स को ऐड करते आए उसी प्रकार हमने उनको ऐड कर लिया। सेवन का सेवन आया, जीरो और एट को ऐड किया तो एट आया, फाइव जीरो को ऐड किया तो फाइव आया, एट और जीरो को ऐड किया एट आया, और थ्री और जीरो को ऐड किया थ्री आया। तो हमारा आंसर आया thirty eight point five eight seven. तो इस प्रकार ये वाला आपको समझ में आया होगा बच्चों। इसी प्रकार बी है, एक और समझ लेते हैं बच्चों। तो बी है, बी में हमें दिया है fifteen plus six zero point six three two plus thirteen point eight. Okay, तो जो बी है हमारा, बी में हमें अभी बी में हमारे पास है सबसे पहले फिफ्टीन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, तो जो फिफ्टीन है हमारे पास और पॉइंट ज़ीरो है, तो इसमें हमारे पास ये वंस हुआ और ये हुआ टेंस और ये हुआ हमारा टेंस। ओके, तो हमने इसी प्रकार वंस टेंस में इनको अरेंज कर लिया। इस नेक्स्ट जो डिजिट दी है हमारे पास है यहाँ पे ऐड करने के लिए, वो है हमारे पास point six three two, decimal point six three two. तो यहाँ पे ये हुआ हमारा टेंस, ये है हंड्रेड्स और ये है थाउजेंड्स। तो इसी प्रकार हमने इस सिक्स थ्री टू को यहाँ पे अरेंज कर लिया है टेंस, हंड्रेड और थाउजेंड में। थर्ड डिजिट जो हमें दी है यहाँ पे बच्चों वो है हमारे पास, थर्ड डिजिट जो हमें दी है वो है हमारे पास यहाँ पे थर्टीन पॉइंट एट। क्या है? थर्टीन पॉइंट एट। ओके, तो थर्टीन पॉइंट एट में ये हुई टेंस, ये थ्री है वो है वंस और ये है टेन और यहाँ बीच में है हमारे पास डेसिमल पॉइंट। तो इसी तरह हमने इनको अरेंज कर लिया और बाद में इसको ऐड किया, होल नंबर्स को जिस प्रकार ऐड करते हैं उसी प्रकार। तो हमारा आंसर आया two twenty nine point four three two. Okay, तो ये सम करना आपको समझ में आया होगा बच्चों। इसी प्रकार आपको बाकी के सम्स अपने आप करने हैं। अभी ये question two, Rashid spend rupees thirty five point seventy five for maths book. Rashid ने thirty five point seventy five रुपये मैथ्स की बुक में खर्च किए और rupees thirty two point sixty six zero science की बुक में खर्च किए। Find the total amount spend by Rashid. Money spend for maths book, money जो स्पेंड हुई मैथ्स बुक में है वो है rupees thirty five point seven five. Money spend for science book है वो rupees thirty two point six zero. तो इस प्रकार अभी हमें क्या करना है, टोटल मनी निकालनी है। तो हमने इन दोनों को ऐड कर लिया तो हमारा आंसर आया sixty eight point sixty eight point three five. Okay, तो इस प्रकार हमारा टोटल मनी जो स्पेंड हुआ वो है sixty eight point three five. अभी क्वेश्चन टू है, उसमें लिखा है राधिका की मदर ने उसको रुपीज़ टेन पॉइंट फिफ्टी दिए और उसके फादर ने उसको रुपीज़ फिफ्टीन पॉइंट एटी दिए। अभी टोटल अमाउंट आपको पता करनी है कि राधिका के पेरेंट्स ने कितने रुपए दिए। तो सबसे पहले हमने लिखा मनी राधिका की मदर ने टेन पॉइंट फिफ्टी रुपये दिए, दूसरा उसके फादर ने रुपीज़ फिफ्टीन पॉइंट एटी दिए। अभी हमें क्योंकि टोटल मनी पता करनी है तो हमें इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा। इन दोनों को ऐड किया तो हमारा आंसर आया, तो हमारा आंसर आया twenty six point thirty. Okay, इस प्रकार हमारा यहाँ पे आंसर आया ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थर्टी। अभी क्वेश्चन फोर है, क्वेश्चन फोर में है Nasreen, Nasreen bought three metre twenty centimetre, Nasreen ने थ्री मीटर और ट्वेंटी सेंटीमीटर का एक क्लॉथ खरीदा शर्ट के लिए, और इसी प्रकार ट्राउज़र के लिए उसने टू मीटर फाइव सेंटीमीटर का एक क्लॉथ खरीदा। अभी हमें उसकी टोटल लेंथ जो है पता करनी है। ओके बच्चों, तो क्लॉथ जो है उसने थ्री मीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर का ख़रीदा शर्ट के लिए, ट्राउज़र के लिए two point zero five metre का ख़रीदा, टू मीटर फाइव सेंटीमीटर का ख़रीदा। तो हमने जिस प्रकार ऊपर सीखा था उसी प्रकार हमने यहाँ पे कन्वर्जन किया तो हमारा आया थ्री पॉइंट ट्वेंटी मीटर। हमने पहले थ्री मीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर है उसको कन्वर्ट कर लिया ओके और थ्री पॉइंट ट्वेंटी मीटर और टू मीटर फाइव सेंटीमीटर को two point zero five metre. तो हमारा आंसर यहाँ पे टोटल लेंथ जो है क्लॉथ की हमारे पास आई three point twenty plus two point zero five. तो इस प्रकार हमारा आंसर आया five point twenty five five point two five metre. Okay, अगर आपको यहाँ पे से ना समझ में आए तो नीचे जो है अगर आप जाएंगे तो हमने ये नीचे पूरा कन्वर्जन के साथ किया हुआ है, वो उस वैसे भी आप कर सकते हैं। ओके, और नहीं तो आ, न, आ, इस प्रकार आ, भी आप कर सकते हैं। आ, तो अभी जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन सिक्स है। क्वेश्चन सिक्स है, Sunita travel fifteen kilometre two hundred sixty eight metre. Okay, Sunita ने fifteen kilometre two hundred sixty eight metre चला by bus, seven kilometre seven metre चला उसने कार से, और फाइव हंड्रेड मीटर उसने चला फुट से स्कूल जाने के लिए, अपनी स्कूल पहुंचने के लिए। तो how far is her school residence from her residence, उसके घर से उसका स्कूल कितना दूर है ये हमें बताना है। तो हमें ये जितना भी डिस्टेंस दिया उसको हमें ऐड कर लेना है। ओके बच्चों, अगर इस डिस्टेंस को हम ऐड कर लेते हैं तो जो हमारा आंसर आएगा वो जो होगा उसका जितना भी डिस्टेंस है उसके स्कूल से उसका घर का वो हमें पता चल जाएगा। तो आप चाहें तो इसको डायरेक्ट भी आप जो है लिख के distance travel by bus equal हुआ fifteen kilometre two hundred sixty eight metre. Okay, distance travel by car जो है उसका है सेवन किलोमीटर सेवन मीटर, और डिस्टेंस ट्रैवल बाय फुट है वो है फाइव हंड्रेड मीटर। ओके, अभी हम इसको, हमने इसको या तो आप इसको डेसिमल पॉइंट में कन्वर्ट कर लीजिए। Okay, fifteen kilometre two hundred sixty eight metre को हमने डेसिमल पॉइंट में कन्वर्ट किया तो हमारा आया fifteen point two hundred sixty eight kilometre. Okay, अगर और डिस्टेंस ट्रैवल बाय कार जो है वो है सेवन किलोमीटर सेवन मीटर है, तो उसको जब डेसिमल पॉइंट में कन्वर्ट किया तो हमारा आया seven point zero zero seven kilometre. Distance travel on foot है वो है फाइव हंड्रेड मीटर, तो हमारा उसको कन्वर्ट किया तो हमारा आया zero point five zero zero K M. तो इस प्रकार हमने जब तीनों को ऐड किया तो हमारा आंसर आया twenty two point seven seven five K M. तो इस प्रकार जो टोटल डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया है वो है twenty two point seven seven five K M. अभी अगर ये यहाँ से समझ में नहीं आया आपको तो नीचे भी आप देख सकते हैं, नीचे मैंने इसको वापस से सॉल्व किया हुआ है पूरे मेथड के साथ। तो यहाँ पे जो है हमने देखिए नरेश ने हमें पता है two kilometre thirty five metre चला है, वन किलोमीटर सेवन मीटर वो मॉर्निंग में चला, seven kilometre one kilometre seven metre evening में चला। सॉरी क्वेश्चन फोर सॉरी जो है हाँ तो नरेश जो है नरेश सॉरी क्वेश्चन हम लोग क्वेश्चन सिक्स कर रहे थे। क्वेश्चन सिक्स अगर हम लोग को हमें ऊपर से ना समझ में आए तो हम नीचे भी देख सकते हैं, नीचे पूरा कन्वर्जन के साथ दिया हुआ है। तो जो सुनीता है वो बस के द्वारा कितना चली है, तो सुनीता बस के द्वारा 15 किलोमीटर 268 मीटर चली, कार के द्वारा वो 7 किलोमीटर और 7 मीटर चली। ओके, अभी कार के द्वारा वो 7 किलोमीटर चली है और इसी प्रकार वो जो है ऑन फुट 500 मीटर चली। अभी अगर इसको कन्वर्ट करना है आपको तो 15 किलोमीटर और 260 या हम लोग इन सबको ऐड भी कर सकते हैं। 15 किलोमीटर 268 मीटर, 7 किलोमीटर 7 मीटर और 500 मीटर। ओके, तो 15 किलोमीटर प्लस 268 मीटर हुआ। यहाँ पे हम लोग इस प्रकार हमने कन्वर्जन करना पहले सीखा था, तो उसी प्रकार हमने 268 मीटर माने हुआ 268 अपॉन थाउजेंड किलोमीटर, 7 मीटर माने हुआ 7 अपॉन थाउजेंड किलोमीटर और 500 मीटर माने हुआ 500 अपॉन थाउजेंड किलोमीटर। तो इस प्रकार इसको डेसिमल पॉइंट में कन्वर्ट कर लिया तो हमारा आया 15 plus zero point two six kilometre. Okay, तो इसको डेसिमल पॉइंट में कन्वर्ट करके 15 plus zero point two six kilometre plus zero point seven plus zero point zero zero seven kilometre plus zero point five zero zero kilometre. तो इस प्रकार हम इसको ऐड कर सकते हैं और ऐड करने पे हमारा आंसर आएगा जो है two twenty two point seven seven five kilometre. Okay, इस प्रकार हम इस सम को सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ नीचे हमने पूरा समझाया हुआ है क्वेश्चन सिक्स, क्वेश्चन जो है क्वेश्चन फोर से लेके सेवन तक हमारा पूरा नीचे सॉल्यूशन है। अगर आप देखना चाहें तो वो सॉल्व पूरा देख सकते हैं। ओके, तो अभी क्वेश्चन जो है सेवन आप अपने आप कर सकते हैं बच्चों। तो इस प्रकार ये वीडियो यहाँ पे फिनिश होती है एक्सरसाइज और नेक्स्ट नेक्स्ट एक्सरसाइज हम अगले वीडियो में करेंगे।